हेलो डियर स्टूडेंट्स, नमस्कार और welcome to Sankalp Bharat. Sankalp Bharat में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं बीएन राय संजीवनी जेई में आज CENTRE OF MASS का सेकंड लेक्चर लेकर आया हूं। लेक्चर वन में हम लोगों ने बहुत डिटेल में basic basic centre of mass कैसे बिहेव करता है उसके बारे में पढ़ा था, कुछ पीवाईक्यू सॉल्व किए थे और थोड़ा सा हम लोगों ने centre of mass of distributed mass system पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने रॉड का CENTRE OF MASS और उस पर वेरिएबल मास का, वेरिएबल मास डेंसिटी का जो अपना भाई CENTRE OF MASS होता है किसी रॉड में, वो कैलकुलेट किया था। रिंग का CENTRE OF MASS निकाला था और डिस्क का CENTRE OF MASS निकाला था। इस CENTRE OF MASS को संजीवनी में इतना डिटेल में पढ़ाने का बस मेरा एक ही उद्देश्य है कि आपको यह पता चल जाए कि किसी भी DISTRIBUTED MASS SYSTEM में बेसिक एलिमेंट कैसे कंसीडर किया जाता है। जैसे हम रॉड की बात कर रहे थे तो उसमें हमने एक छोटा सा डीएक्स लेंथ का बेसिक एलिमेंट कंसीडर किया था, जिसको बार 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 जोड़ते चले जाएं तो भाई साहब क्या होगा, बार बार जोड़ते चले जाएंगे तो पूरी रॉड बन जाएगी। ठीक है, अच्छा भाई अगर हम बात करें दूसरे पार्ट की, that is ring, तो रिंग का बेसिक एलिमेंट था एक छोटी सी आर्क जिसका रेडियस था आर। अगर आर रेडियस की छोटी सी आर्क को जोड़ते चले जाएंगे, जोड़ते चले जाएंगे, जोड़ते चले जाएंगे तो आपको एक रिंग मिल जाएगा। और उसके बाद हमने बात करा था डिस्क के CENTRE OF MASS का, कि अगर हमको डिस्क का CENTRE OF MASS कैलकुलेट करना है भाई तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि उस DISTRIBUTED MASS SYSTEM में एक छोटा सा एलिमेंट मानना पड़ेगा। तो डिस्क का जो बेसिक एलिमेंट था वो रिंग था और रिंग का CENTRE OF MASS हमको पता होता है। ठीक है, क्लियर है। अब हम अपने लेक्चर को आगे बढ़ाएंगे with a very new one, that is centre of mass of hollow hemisphere. अगर आपके पास एक हॉलो हेमिस्फीयर है और उसका CENTRE OF MASS आपको कैलकुलेट करना है तो आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो पहले तो हम हॉलो हेमिस्फीयर ड्रॉ कर लें। सबसे पहला काम है कि आप एक हॉलो हेमिस्फीयर ड्रॉ कर लीजिए सर। जैसी आपकी आज्ञा सर, हमने ये एक हॉलो हेमिस्फीयर ड्रॉ कर दिया जिसका रेडियस है कितना, जिसका रेडियस है आर। ठीक है, बहुत अच्छा। अब क्या करना है सर, अब क्या करना है, अब देखना है कि भैया हमारे पास जो CENTRE OF MASS का बेसिक फॉर्मूला है XCOM या YCOM, तो भाई पहले तो हम डिसाइड करेंगे कि ये कौन सी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है। तो दिख रहा है कि ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, तो इसका जो XCOM होगा, इसका जो XCOM होगा that will be equivalent to zero. XCOM इसका शून्य हो जाएगा। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, क्या बात है। चलिए सर, YCOM हमको कैलकुलेट करना है, तो YCOM का बेसिक फॉर्मूला होता है अपने पास क्या, Y into DM upon DM, distributed mass system में। DM is the mass of the basic element, तो आपको सोचना पड़ेगा कि इस हॉलो हेमिस्फीयर का बेसिक एलिमेंट क्या होगा जिसको बार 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 रिपीट करते चले जाएं तो ये हेमिस्फीयर बन जाएगा। तो जब इसके बेसिक एलिमेंट की बात करते हैं तो हॉलो हेमिस्फीयर का जो बेसिक एलिमेंट होता है वो होता है रिंग। एक भाई बड़ा रिंग लो आर रेडियस का, उसके बाद उसका रेडियस धीरे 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 घटाते चले जाओ और रिंग की पोजीशन एक के ऊपर एक ओवरलैप करते चले जाओ, एक समय ऐसा आएगा कि आपको एक कंप्लीट हॉलो हेमिस्फीयर मिल जाएगा। तो इससे हमको ज्ञान हुआ कि जब हम हॉलो हेमिस्फीयर की बात करेंगे तो इसका जो बेसिक एलिमेंट होगा बेटा वो होगा रिंग।
अब भाई दूसरी बात यहां यह पैदा होती है कि जब हमको बेसिक एलिमेंट मिल गया रिंग, तो अब हमको इस रिंग की पोजीशनिंग मार्क करनी है कि इस रिंग की पोजीशनिंग हम कैसे मार्क करेंगे। ठीक है, चलो भाई देखो तो कैसे मार्क करोगे भाई, क्या करो, इसमें आप, इसमें आप y पर जाकर, y पर जाकर एक एलिमेंट मानो, एक एलिमेंट मानो रिंग का, ठीक है ऐसे। अच्छा भाई बहुत बढ़िया, आप कह रहे हो मास्टर साहब मान लिए, लो भैया। अब भाई इसकी थिकनेस कितनी माननी होगी, इसकी भाई कुछ ना कुछ तो थिकनेस होगी, भाई कुछ ना कुछ तो थिकनेस होगी, तो इसकी थिकनेस हम क्या मान लें, तो हम कह रहे हैं y पर जाकर इसकी आप एक थिकनेस मान लीजिए, ये जो थिकनेस है इस थिकनेस को मान लीजिए dy, y पर जाकर इस थिकनेस को मान लीजिए कितना है भैया, ये थिकनेस की वैल्यू है dy। ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा ये रिंग का जो रेडियस है ये वेरिएबल है, अभी मैं इसका रेडियस मान लेता हूं क्या, अभी मैं इसका रेडियस मान लेता हूं x। ठीक है, चलो भाई अब इसी एलिमेंट को अगर मैं उठा के बाहर रख दूं, देखो तो मेरा एलिमेंट कैसा है, ये मेरा बेसिक एलिमेंट है। ध्यान से देखिएगा, बहुत मजा आएगा, एक एक बात आपको बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। ये है आपका, ये है आपका बेसिक एलिमेंट। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। ये सर्कुलर एलिमेंट है, बेसिक एलिमेंट है, जिसकी थिकनेस कितनी है, जिसकी थिकनेस है भाई साहब dy। चलो अच्छा, ये जो एलिमेंट है इसकी पोजीशनिंग है यहां पर, ये आपका ओ पॉइंट है, ये y है और ये जो है ये x है। ध्यान से देखिएगा, बहुत बढ़िया से समझिएगा इसको, बहुत मजा आएगा सर। अगर आप इसको अच्छे से समझ ले जाएंगे तो समझ लीजिए आपका अच्छा खासा काम बन जाएगा। अब मुझे चाहिए इस dy की वैल्यू, तो मैं कह रहा हूं कि जो मेरी ये रेफरेंस लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन है, इससे आप थीटा पे जाकर एक छोटा सा एलिमेंट मान लो डी थीटा, थीटा पे जाकर एक छोटा सा एलिमेंट मान लो डी थीटा। और भाई यहां से dy की वैल्यू, रेडियस कितना है इसका, रेडियस है आर। देखो यही वो एलिमेंट है, यही वो एलिमेंट है जिसकी पोजीशनिंग हमने मार्क करी कहां, जिसकी पोजीशनिंग हमने मार्क करी भाई थीटा पर जाकर, थीटा पर जाकर डी थीटा, और ये वैल्यू जो है ये आपकी वैल्यू dy है। अच्छा भैया, अगर आप इसको समझें तो ये एक छोटी सी आर्क होगी और आर्क इक्वल्स टू होता है थीटा इंटू रेडियस, तो मैं dy को लिख सकता हूं बेटा जी आर इंटू डी थीटा। ठीक है, अब मुझे क्या पता चल गया, अब मुझे इस रिंग का, इस रिंग का थिकनेस पता चल गया dy। दूसरी बात क्या, dy that is equivalent to क्या है, that is equivalent to r d theta. अब इसकी पोजीशन निकालते हैं y, तो अगर हम y निकालें तो देखो भैया ये थीटा है, ये थीटा है, तो समझिए क्या ये भी आपका थीटा हो जाएगा, मतलब ये y है, y है, ध्यान से देखो ये आपके पास x है, ये आपके पास x है, ये आपके पास y है और ये एंगल आपके पास थीटा है, तो ऑब्वियस सी बात है ये भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ठीक है, ये डी थीटा बहुत स्मॉल है जो बस इस एलिमेंट में, इस एलिमेंट की थिकनेस में चेंज दिखाएगा, इसकी पोजीशन में नहीं दिखाएगा। तो भाई हम यहां थीटा मान रहे हैं तो यहां भी क्या मान लेते हैं, थीटा मान लेते हैं। ठीक है भाई, ये जो रेडियस है ये आर है, तो y की वैल्यू हमको मिल जाती है बेटा जी आर साइन थीटा, और x की वैल्यू हमको मिल जाती है क्या, x की वैल्यू हमको मिल जाती है r cos theta. लो भैया, y भी हमको थीटा के टर्म में पता चल गया, x भी हमको थीटा के टर्म में पता चल गया, इसकी थिकनेस भी हमको थीटा के टर्म में पता चल गई, और हमको पता है कि जो हमारा XCOM है वो कितना है, XCOM zero है। क्यों भैया? क्योंकि ये y axis के अबाउट सिमेट्रिकल है, तो x axis में इसका center of mass शून्य होगा। अब क्या करना है, अब आपको कैलकुलेट करना है YCOM, that is centre of mass along Y axis. तो भैया centre of mass along Y axis का बेसिक सा फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है भाई, y into dm upon dm। ठीक है, चलो भैया हमको पता है कि डीएम जो मास है वो टोटल मास m है, लेकिन यहां पर क्या है, जब यहां पर आप देखोगे तो डीएम की वैल्यू y के साथ बदल रही है, नीचे डीएम इंडिपेंडेंट है, तो इसी को हम YCOM को हम ऐसे भी लिख सकते हैं one by m into y into dm। अब क्या चैलेंज पैदा होता है बेटा जी, अब चैलेंज पैदा होता है डीएम निकालना कि डीएम कैसे निकालें। तो भाई हमको पता है कि यहां पर जो हमारा मास का डिस्ट्रीब्यूशन है वो किसके अलोंग है, वो लेंथ के अलोंग है, एरिया के अलोंग है या वॉल्यूम के अलोंग है। तो क्लियरली पता चल रहा है हॉलो हेमिस्फीयर है, मतलब भैया इसका जो मास डिस्ट्रीब्यूशन है वो बस केवल सरफेस पर है, और अगर सरफेस पर केवल मास है, टोटल मास m है, तो मैं कह रहा हूं कि 2 पाई आर स्क्वायर एरिया में जो मास है वो m है, तो यूनिट एरिया में कितना होगा, that is m upon two pi r square बेटा जी। ठीक है, तो भैया इसका जो छोटा सा एरिया होगा, ये जो एरिया कवर करेगा इसका एरिया होगा डीए, तो डीए में मास कितना होगा, that is m upon two pi r square into dA, that will be equivalent to dA. ठीक है, अब डीए लिखने आना चाहिए, इसका एरिया कैसे लिखेंगे, तो ये एक रिंग है, ये एक रिंग है, अगर आप इसको ओपन कर देंगे तो इसका पूरा जो लेंथ बनेगा, देखो इस रिंग को अगर आप ओपन कर दोगे, इस रिंग को अगर आप ओपन कर दोगे तो आपके साथ क्या होगा, समझना, इस रिंग को ओपन कर दोगे तो आपके साथ कुछ नहीं होगा, आपको ज्ञान हो जाएगा किसका, एरिया ऑफ द एलिमेंट का, कि ये आपकी रिंग रही। ठीक है, इसकी थिकनेस कितनी है, इसकी थिकनेस कितनी है बेटा जी, इसकी थिकनेस है आर डी थीटा, और इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ है टू पाई एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स की वैल्यू है आपके पास आर कॉस थीटा। तो एरिया कितना हो जाएगा, area length into breadth, that is two pi r cos theta into r d theta. बहुत बढ़िया, तो देखो डीएम की वैल्यू अब हम क्या लिख सकते हैं, ध्यान से देखना, डीएम की वैल्यू को अब हम क्या लिख सकते हैं, तो अब हम लिख सकते हैं dm equals to m upon two pi, two pi r square into m upon two pi r square into two pi r cos theta into r d theta, two pi r cos theta into r d theta, that is the mass, that is the area of the element. ठीक है, टू पाई आर स्क्वायर का मास एम था, यूनिट एरिया का m upon two pi r square होगा, तो डीए एरिया का जो मास होगा वो m upon two pi r square into dA होगा, और डीए की वैल्यू आपके पास हो जाएगी two pi r cos theta into r d theta. चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। अब इस two pi r, two pi r से ध्यान से देखिएगा, इस टू पाई आर से, हाँ भाई, इस टू पाई आर से ये टू पाई आर और ये स्क्वायर से ये आर कट जाएगा और डीएम इक्वल्स टू आपको क्या मिल जाएगा, ये जो स्मॉल एलिमेंट का मास होगा डीएम, इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी क्या, इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी एम इंटू, भाई m into cos theta, m into cos theta into d theta. ठीक है, ये अपने पास हो गया क्या, ये अपने पास हो गया डीएम बेटा जी। ठीक है, चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो जब हम वाई सीओएम निकालने जाएंगे तो वन बाई एम, वाई की वैल्यू कितनी है, ध्यान से देखिएगा, वाई की वैल्यू कितनी है, तो बेटा जी वाई की वैल्यू हमको दिख रही है आर साइन थीटा। यहां पर उठाकर हम वाई की जगह लिख देंगे क्या, आर साइन थीटा, और डीएम की जगह क्या लिख देंगे, डीएम की जगह लिख देंगे m cos theta into d theta, और उसके बाद क्या होगा, एम से एम कट जाएगा और वाई सीओएम की बात करेंगे तो ये आपके पास हो जाएगा आर, ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आर भैया, और इधर कितना हो जाएगा, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर दिया जाए, इसको लिख सकते हैं two sine theta, two sine theta cos theta d theta. Limit कहां से कहां तक, लिमिट जीरो से लेकर पाई बाई टू तक। ध्यान से देखना, जब थीटा शून्य था तो हमारे पास पूरा बड़ा वाला सर्कल था, जैसे जैसे हम थीटा को बढ़ाते जाएंगे हमारा जो रिंग है वो ऊपर की तरफ चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा। एक समय आएगा जैसे हमारा 90 डिग्री होगा, हम बात कर रहे होंगे यहां पर जो छोटा सा एलिमेंट बन रहा होगा रिंग का, उसका, जिसका रेडियस लगभग शून्य के बराबर होगा। अरे ठीक है, चले बात करें भाई, यहां तक कहानी समझ आई। कई बार बच्चों को गड़बड़ हो जाता है, मास्टर साहब रिंग तो साला यहां से यहां आ रही है, तो थीटा जीरो से पाई क्यों नहीं मान ले रहे हो? याद रखना, जब मैं यहां थीटा की पोजीशनिंग मार्क कर रहा हूं तो इसका आधा हिस्सा ऑटोमेटिकली कवर हो रहा है, ये कंप्लीट रिंग है। तो मेरा थीटा कहां से कहां जाएगा, तो मेरा थीटा जीरो से लेकर पाई बाई टू तक जाएगा। ठीक है भाई, जीरो से लेकर पाई बाई टू तक कर दिए, वाई सीओएम जो मिला वो कितना मिल गया, वो मिल गया आर बाई टू, जीरो से लेकर pi by two sine two theta into d theta. अब साइन टू थीटा को जब आप साइन टू थीटा को जब आप क्या करोगे, जब आप जीरो से लेकर पाई बाई टू, जब आप इसको जब आप इसको इंटीग्रेट करोगे तो YCOM आपको क्या मिल जाएगा? तो देखो YCOM मिल जाएगा r by two, sine two theta का इंटीग्रेशन होता है minus cos two theta divided by two, limit zero से लेकर पाई बाई टू तक। ठीक है, तो YCOM जब हम निकालेंगे बच्चा तो ये क्या मिलेगा, ये r by two. अच्छा भैया कॉस यहां पर माइनस आ गया तो कॉस जीरो की वैल्यू हो गई वन बाई टू। ठीक है, बहुत अच्छा। फिर उसके बाद माइनस साइन लगा दिया। अब भैया कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, तो माइनस माइनस मिलके क्या हो जाएगा प्लस वन और डिवाइडेड बाई टू, ये वाला टू, तो one by two, one by two, one हो जाएगा, तो आपको YCOM मिल जाएगा, that is equivalent to R by two. तो मुझे पता चल गया, मुझे पता चल गया कि मेरे हॉलो हेमिस्फीयर का, मेरे हॉलो हेमिस्फीयर का जो center of mass होगा वो वाई एक्सिस में लाई करेगा। क्यों? क्योंकि ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है और YCOM की वैल्यू होगी आर बाई टू। मतलब centre of mass will lie somewhere, somewhere here, और यहां पर ये जो वैल्यू मिलेगी ये आपको मिलेगी आर बाई टू। ठीक है, अरे ठीक है भाई। अब देखो अब क्या है, अब क्या है, अब हम बात करते हैं इसके थोड़े से और अच्छे वर्जन की। The next version is centre of mass of solid sphere, solid hemisphere. अगर सॉलिड स्फीयर हो गया तो भाई कंप्लीटली सिमेट्रिक हो गया, तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तब तो आपने क्या करना है, तब तो आपने भैया जहां उसका सेंटर होगा वहीं पे उसका center of mass होगा। लेकिन हॉलो हेमिस्फीयर है तो center of mass अब सेंटर पर नहीं रहेगा, अब center of mass बदल जाएगा। सॉलिड हेमिस्फीयर है तो अब भी center of mass बदल जाएगा सर। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अब इसको समझते हैं, सॉलिड हेमिस्फीयर का अगर हमको center of mass निकालना है तो पहले हमको पता होना चाहिए कि हमारा जो सॉलिड हेमिस्फीयर होता है उसका शेप कैसा होता है। ठीक है, चलो देखो, जब तुम बात करोगे सॉलिड हेमिस्फीयर की तो तुमको कुछ इस तरह का शेप मिलेगा। ये तुम्हारा होगा सॉलिड हेमिस्फीयर, लेकिन ये अंदर से पूरा भरा हुआ होगा, अब ये खाली नहीं होगा। और अगर सॉलिड हेमिस्फीयर की भी बात करें, अगर हम सॉलिड हेमिस्फीयर की भी बात करें बेटा, तो क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है? यही दिख रहा है कि ये भी जो है भाई साहब, ये भाई साहब भी क्या है, ये भाई साहब भी सिमेट्रिक हैं। कौन सी एक्सिस के अबाउट? वाई एक्सिस के अबाउट। वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है, मतलब पहला कंक्लूजन हमारा निकला कि जो हमारा XCOM होगा, इस XCOM की वैल्यू शून्य के बराबर होगी। ठीक है, चलो भाई बहुत अच्छा, वेरी गुड। अब लेक्चर को और आगे बढ़ाते हैं। अब दूसरी बात आती है कि इस हॉलो, इस सॉलिड हेमिस्फीयर का रेडियस हो गया आपके पास आर, इस सॉलिड हेमिस्फीयर का रेडियस हो गया आपके पास आर। और अब बात आती है कि जब आप center of mass निकालोगे, XCOM आपका जीरो हो गया, YCOM जब आप इसका देखेंगे तो YCOM क्या लिखेंगे, Y into dm upon dm, and dm is the mass of the basic element, जिससे आपका, जिसको बार-बार जोड़ने से आपका डिजायर्ड शेप बन के आता है। यहां पर आपका डिजायर्ड शेप सॉलिड हेमिस्फीयर है, तो सॉलिड हेमिस्फीयर का बेसिक एलिमेंट क्या होगा? सॉलिड हेमिस्फीयर, एक आर रेडियस का, एक आर रेडियस का डिस्क लो, समझना, एक आर रेडियस का डिस्क लो। अब क्या करो, उसमें से R minus D R radius कम करते चले जाओ और भैया डिस्क को एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक रखते चले जाओ। एक समय ऐसा आएगा कि क्या बन जाएगा, एक समय ऐसा आएगा कि आपको एक सॉलिड हेमिस्फीयर मिल जाएगा। और जब आपको सॉलिड हेमिस्फीयर मिल जाएगा, अब सॉलिड हेमिस्फीयर के एलिमेंट का ज्ञान हो गया, एलिमेंट का center of mass देखिए, कहानी कैलकुलेट करिए, आंसर निकालिए और घर जाइए, बस यही करना है इसमें। अब भैया हमको पता चल गया कि हमारा बेसिक एलिमेंट इसमें डिस्क है, लेकिन अब क्या करना है, अब उस डिस्क की पोजीशनिंग को भी मार्क करना है कि उस डिस्क की पोजीशनिंग कैसे मार्क होगी। जैसे हम क्या कर रहे थे, हम क्या कर रहे थे कि हम इसमें देखें कि भैया ये हॉलो है, ये क्या है, ये हॉलो है, ये आपके पास y मान लिया, ये आपके पास x मान लिया, ये आपका क्या लिख दिया, ये आपका लिख दिया भाई साहब, ये आपका रेडियस था r, ठीक है। तो हमने x की वैल्यू r cos theta लिख दी, y की वैल्यू r sin theta लिख दी और कैलकुलेट किया और हमारा आंसर आया, ठीक है। अच्छा भाई, अच्छा ये सब हम इस वजह से कर रहे थे, ये पर्पस बस हम इस वजह से अपना यूज कर रहे थे क्योंकि जब हम यहां पे डीएम लिख रहे थे ना, तो डीएम में हमारा कहीं स्क्वायर स्क्वायर नहीं आ रहा था। लेकिन सेम एज अगर यही सेम प्रोसेस आप यहां फॉलो करेंगे तो आपके साथ थोड़ी कैलकुलेशन में समस्या आ जाएगी। तो याद रखिएगा कि जब भी हेमिस्फीयर दिखे और बेसिक एलिमेंट आपको डिस्क मानना हो तो उस डिस्क की कैलकुलेशन कैसे करेंगे, इसको प्रैक्टिस कर करके अपने दिमाग में बिठाइए और फिर इतना प्रैक्टिस करिए कि वो आपकी उंगलियों पर आ जाए। ये कुछ बेसिक पैटर्न है कैलकुलेशन के जिनको आपको फॉलो करना ही पड़ेगा, ठीक है। चलिए देखिए भैया क्या है, अब मैं कह रहा हूं कि अगर मैं इसमें बेसिक एलिमेंट मानता हूं तो देखो भाई मेरा बेसिक एलिमेंट जो बनेगा वो क्या बनेगा, मेरा बेसिक एलिमेंट बनेगा डिस्क, ठीक है, ये होगा वो मेरा बेसिक एलिमेंट डिस्क, ठीक है भाई। ये इसकी थिकनेस हो गई इस डिस्क की, ठीक है, समझिएगा भैया, समझिएगा। और इसमें, इसमें ये जो है ना, ये वाला हिस्सा देखो, ये वाला हिस्सा, ये आपके पास हो गया मास जो इसके अंदर है। बस देखो पूरा कोशिश है कि तुमको पूरा थ्री डी का फील आ जाए।
ठीक है। अच्छा भाई, अब यहां पर समझने वाली बात यह है कि हमारा जो मास का डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसे है, वो लेंथ के अलोंग है, एरिया के अलोंग है या वॉल्यूम के अलोंग है। सोच के आंसर करेंगे। हमारा जो मास का डिस्ट्रीब्यूशन है वो किसके अलोंग है, वो लेंथ के अलोंग है, एरिया के अलोंग है या वॉल्यूम के अलोंग है। तो भाई क्लियर है कि यहां पर जब सॉलिड हेमिस्फीयर है तो मास का डिस्ट्रीब्यूशन जो होगा वो हमारा वॉल्यूम के अलोंग होगा। ठीक है, चलो बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया भाई, ये हो गया अपने पास पूरा बेसिक एलिमेंट। भैया पूरा भरा हुआ मास है। अब इसकी पोजीशनिंग मार्क करना बहुत जरूरी है। पोजीशनिंग मार्क करना आपको पता होना चाहिए और बहुत ढंग से पता होना चाहिए कि कैसे किसी हेमिस्फीयर में डिस्क की पोजीशनिंग को मार्क किया जाए ताकि हमारी कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाए। तो उसके लिए हमने कहा कि एक काम करो, इसकी पोजीशन भाई सबसे पहली बात कि ये मान लो कि ये जो डिस्क है ये वाई पर जाकर कितने थिकनेस की है, वाई पर जाकर dy थिकनेस की है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, और इसका रेडियस कितना है, इसका रेडियस है बेटा जी एक्स। रेडियस कितना है इसका, रेडियस है इसका एक्स। अच्छा भाई, इस डिस्क का रेडियस है एक्स और इस स्फीयर का रेडियस है आर। मतलब अगर आप यहां से एक लाइन ऐसे जोड़ दें, एक लाइन ऐसे यहां पर जोड़ दें, तो भाई इसका रेडियस कितना हो जाएगा, तो इसका रेडियस हो जाएगा अपने पास कितना, आर। ठीक है, चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। अब आपको करना क्या है, अब आपको करना क्या है, अब आपको निकालना है इसका, अब आपको निकालना है इसका YCOM। तो कैसे निकालेंगे, YCOM निकालने में सबसे बड़ा चैलेंज होता है डीएम निकालना। तो डीएम इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, m by V into dV। V volume का मास m है, यूनिट वॉल्यूम का m बाई वी होगा, तो dV वॉल्यूम का होगा m by V into dV। ठीक है, चलो भाई, तो भैया dm इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, तो मास है m, वॉल्यूम है four upon three pi r cube पूरे स्फीयर का, तो two upon three pi r cube इसका। और dv कितना हो जाएगा, अगर इसका वॉल्यूम देखेंगे तो इसका रेडियस जो है, ध्यान से देखो, इस डिस्क का रेडियस जो है वो पाई एक्स स्क्वायर है, एक्स है, तो इसका एरिया हो जाएगा पाई एक्स स्क्वायर। और इस डिस्क का थिकनेस कितना है dy, तो ये आपके पास हो जाएगा dy, इस पाई से ये पाई कट जाएगा। और dm की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगी, dm की वैल्यू मिल जाएगी आपको three m upon two r cube into x square into d y. ये हमको मिल गया भैया। अब हमको करना क्या है, अब हमको देखना है कि हमारा y क्या होगा। अच्छा भैया, जब हम देख रहे हैं कि हमारा ये dy है और ये मेरा क्या है, y है, अरे बहुत अच्छा, तो क्या मैं इस एक्स स्क्वायर को एलिमिनेट कर सकता हूं क्या? तो मुझे दिख रहा है इस राइट एंगल ट्रायंगल से कि मैं लिख सकता हूं x square equals to r square minus y square. देखो एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू क्या लिख सकता हूं, r square minus y square. तो अब मैं क्या करूंगा, अब मैं क्या करूंगा बेटा जी, अब मैं करूंगा YCOM की कैलकुलेशन। Y की जगह तो भाई y रहने दिया, dm की जगह क्या लिख दिया, dm की जगह लिख दिया three m upon two r cube, और x स्क्वायर की जगह क्या लिख दिया, x स्क्वायर की जगह लिख दिया भैया r square minus y square into d y.
R square minus y square into d y, बहुत बढ़िया, and whole divided by m. भैया डीएम इंडिपेंडेंट है वाई पर, तो भैया यहां पर डीएम जो है वो वाई पर इंडिपेंडेंट है, इस डीएम का integration directly one by m हो जाएगा। ठीक है, चलो भैया अब अगर dy को देखोगे तो ये dy जीरो से लेकर आर तक वेरी कर रहा है। इस dy की वैल्यू शून्य से शुरू हो रही है और आर रेडियस के सॉलिड हेमिस्फीयर तक जा रही है। This is the pattern of calculation of centre of mass of solid hemisphere. ठीक है, चले कहानी को आगे बढ़ाएं सर। चलिए बहुत बढ़िया, आप कह रहे हैं लेक्चर को आगे की तरफ लेके चला जाए। अब इसको अगर हम कैलकुलेट करना चाहें तो देखिए क्या होगा। अगर अब आप इसको कैलकुलेट करना चाहेंगे, अब आप इसका YCOM निकालना चाहेंगे तो कैसे निकालेंगे? देखिए YCOM निकालना है, अपने पास वन बाई एम था और यहां पर क्या कॉमन कर लिया, यहां पर क्या कॉमन कर लिया, यहां पर three m upon two r cube को बाहर कर दिया, यहां पर भैया three m upon two r cube को बाहर कर दिया और y को अंदर मल्टीप्लाई करा दिया। तो y को जब हमने अंदर मल्टीप्लाई कराया तो क्या बना, आर स्क्वायर वाई, ठीक है, minus minus y cube r square y minus y cube into d y. ठीक है, अब इंटीग्रेट कर दीजिए, आपको मिल जाएगा क्या, center of mass. तो जब YCOM की बात करेंगे तो इस m से ये m कट जाएगा और ये हो जाएगा three upon two r cube, और यहां क्या हो जाएगा r square y square by two minus y की पावर फोर बाई फोर, और लिमिट लग जाएगी जीरो से लेकर आर तक, और फिर आपको YCOM मिल जाएगा बेटा जी। क्या मिल जाएगा YCOM? YCOM मिल जाएगा three upon two r cube, three upon two r cube, और भाई यहां पर क्या, यहां पर जब आप आर रखेंगे तो ये हो जाएगा r square by two minus r की power four by, sorry sorry Shaktimaan, r की power four by four minus r की पावर फोर बाई फोर, क्या बात है भैया, आर की पावर फोर बाई टू ना, आर की power four by two minus r की पावर फोर बाई फोर, जब YCOM लिखे तो क्या मिला, three upon two r cube into into r की पावर फोर बाई फोर। ओहो, आर की पावर क्यूब से ये फोर कट जाएगा, मतलब आंसर आ गया अपने पास क्या, आंसर आ गया अपने पास three r by eight, that is Y C O M. क्या बात है, क्या बात है भैया, YCOM मिल गया three r by eight, very good very good, बहुत बढ़िया। XCOM हो गया शून्य, क्योंकि ये कौन सी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल था, तो ये जो बेचारा था ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल था, तो XCOM की वैल्यू यहां पर हो गई शून्य के बराबर। ठीक है, ये था हमारा कैलकुलेशन center of mass का सॉलिड हेमिस्फीयर का। ये सब छोटे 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 फॉर्मूले हैं जो आपको पता होने चाहिए और ये कैलकुलेशंस आपको आनी चाहिए because you are preparing for the exam that is JEE mains and advance.
और ये सब इतना आसान नहीं है, इन सबको कैलकुलेट करने का, इन सबको निकालने का आपको थोड़ा आदत तो डालना पड़ेगा ही पड़ेगा। And element consideration is the most important part of mathematics used in physics. अगर आपको एलिमेंट मानने आ गया, अगर आपको एलिमेंट मानने आ गया तो आपकी सारी दुख, सारी दुविधाएँ जितनी है कैलकुलेशन को लेकर वो धीरे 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 एक हद तक एलिमिनेट हो जाएँगी। इसीलिए मैं संजीवनी में मैं बार बार कह रहा हूँ कि पूरी center of mass की डेरिवेशन बस इसी कारण से करा रहा हूँ। अदरवाइज मैं center of mass को एक लेक्चर में खत्म करता और आगे बढ़ जाता, लेकिन बस आपकी भलाई के लिए center of mass हर एक बॉडी का मैं डेरिवेशन कैलकुलेट कर रहा हूँ, क्योंकि आपको पता चलना चाहिए कि किसी भी एलिमेंट का कंसीडरेशन किसी शेप में कैसे हो रहा है और उस एलिमेंट के कैलकुलेशन का अप्रोच क्या है, दोनों बातें। ठीक है, चलिए इसके बाद एक अगली बॉडी आती है हमारे पास, that is centre of mass of solid cone. Centre of mass of solid cone की बात करते हैं। देखिए भैया, तो सॉलिड कोन जो होता है वो कैसा होता है, सॉलिड कोन कैसा होता है? एक लाइन हम यहाँ से खींचते हैं, अरे बिल्कुल खींचते हैं, बिल्कुल खींचते हैं सर। देखिए देखिए थोड़ा सा इस सॉलिड कोन को बना लेते हैं। आइए, ये आपके पास एक लाइन रहा, ओहो सीधा हो गया, क्या बात है, क्या बात है। ये आपके पास दूसरा लाइन रहा, ठीक है, बहुत अच्छा। और इसमें हमने, इसमें हमने एक ऐसे गोला बना दिया, क्या बात है, बन गया, बहुत अच्छा, very good, master is doing great, master is doing great, oh my god, बदल रे भैया रे भैया रे भैया रे भैया, ठीक है, बहुत अच्छा, चलो बहुत बढ़िया। ये रहा अपने पास एक कोन, लेकिन ये कैसा कोन है याद रखिएगा, it is a solid cone. और अगर ये सॉलिड कोन है, सॉलिड राइट सर्कुलर कोन है, तो भैया इसमें एक एक्सिस दिख रही है हमको जिसके अबाउट ये सिमेट्रिकल है, जिसके अबाउट ये भाई साहब सिमेट्रिकल है। और अगर ये भाई साहब सिमेट्रिकल है तो बूझ रहे हैं ना, बूझ रहे हैं ना क्या हम कहना क्या चाह रहे हैं? हाँ भैया बिल्कुल बूझ रहे हैं। ये इनका सेंटर मार्क कर लिया हमने, ओ यहाँ पर, आपकी मर्जी यहाँ मार्क कर लीजिए, आपकी मर्जी नीचे मार्क कर लीजिए, कहीं भी कर सकते हैं। ऊपर वाले से थोड़ा कैलकुलेशन आसान होता है, इस वजह से ऊपर वाले पर मान लेते हैं, ठीक है। चलिए भैया, अब हम कह रहे हैं कि इसका जो रेडियस है ना, ये रेडियस are है और इस कोन का जो हाइट है वो एच है, और ये जो मेरा कोन है, ये मेरा कोन वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है। तो सीधी सी बात एक समझ आती है कि इसमें मेरा जो एक्स सी ओ एम होगा वो शून्य के बराबर हो जाएगा। अब दूसरी बात आती है कि जब हम इसका वाई सी ओ एम निकालने जाएँगे, भैया वाई एक्सिस के अबाउट ये सिमेट्रिकल है तो वाई एक्सिस के अबाउट इसका center of mass निकलेगा, और वो कितना निकलेगा, वो निकलेगा y into D M upon D M. और फिर से अपने सामने एक चैलेंज आया, dm is the mass of the element, जिसको बार-बार रिपीट करने से ये कोन का शेप, ये सॉलिड कोन का शेप बन जाता है। तो वो कौन सा ऐसा हिस्सा होगा भैया बोलो, जिसको बार-बार रिपीट करोगे, जिसको बार-बार रिपीट करोगे तो क्या बन जाएगा, जिसको बार-बार रिपीट करोगे बेटा जी तो वो बन जाएगा अपने पास राइट सर्कुलर सॉलिड कोन।
तो इसका भी बेसिक एलिमेंट होगा डिस्क। बेसिक एलिमेंट क्या होगा? डिस्क। एक बड़ी डिस्क लो, एक बड़ी डिस्क लो, उसके बाद और छोटी और छोटी और छोटी और छोटी और छोटी। वो गेम खेलो ऐसे उड़ाने वाला होता था, एक पिलर होता था जिसमें खूब सारे रखे जाते थे। अरे ठीक है, देखे हो। अरे एक वो बॉल से फेंक के मारने वाला भी होता था, उसमें क्या होता था कि छोटी छोटी प्लेट्स होती थी और उन प्लेट्स को एक के बाद एक के बाद एक ऊपर रखते थे। अरे रखते थे ना, तो कैसा शेप बनता था भैया? सॉलिड कोन का ही तो शेप बनता था, उसी की कैलकुलेशन है। सब कुछ वैसे ही चलेगा जैसे आप पहले पढ़ रहे थे, बस आपको ध्यान देना है कि हम इसमें कैलकुलेशन कैसे कर रहे हैं। मेन मुद्दा बस सारे फोकस का यही है कि इसमें कैलकुलेशन कैसे हो रही है, इसकी समझ और एलिमेंट कैसे कंसीडर कर रहे हैं उसकी समझ। तो भैया हमने कहा एक काम करो, ऊपर से, ऊपर से एक्स पर आकर या वाई पर आकर, वाई एक्सिस में चल रहे हैं तो इसको वाई कह लेते हैं, वाई पर आकर एक छोटा सा एलिमेंट मान लो, एक छोटा सा एलिमेंट मान लो, क्या भाई, एक छोटा सा एलिमेंट मान लो तुम dy, dy थिकनेस का, ठीक है। ये आपके पास वो dy थिकनेस का एलिमेंट हो गया, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, इसको थोड़ा फिल कर देते हैं, इसको थोड़ा फिल कर देते हैं ये गैप को, तो आपको थोड़ा और अच्छा फील आएगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ग्रेट बेटा जी। ये देखो, ये वो एलिमेंट है। हाँ भाई ठीक है, चले ये, ये y पर आकर, ये y पर आकर हमने एक dy थिकनेस का, इसकी जो थिकनेस है, इसकी थिकनेस है dy, ध्यान से देखना, y पर आकर हमने एक dy थिकनेस का, dy थिकनेस का डिस्क मान लिया। Y पर आकर जब हमने एक dy थिकनेस का डिस्क माना है भैया, यहां पर इसका कुछ अपना रेडियस भी होगा, that radius is x, x axis में है तो हमने इनको मान दिया x। अब जब हम इसका center of mass लिखने जाएंगे तो हमको इसका, इसका क्या पता होना चाहिए, इसका डीएम पता होना चाहिए। अगला चैलेंज है, तो जब हम डीएम निकालने जाएंगे तो डीएम कितना मिलेगा, मास का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है भैया, तो मास का डिस्ट्रीब्यूशन है गुरुजी वॉल्यूम के अलोंग, तो डीएम इक्वल्स टू हो जाएगा m by v into dv, m by v into dv। समझो भैया, m by v into dv that will be equivalent to dv dm। क्यों भैया, v वॉल्यूम का मास m है, यूनिट वॉल्यूम का मास m बाई v है, तो dv वॉल्यूम का मास कितना होगा, m by v into dv होगा। बहुत अच्छा, वेरी गुड। चलो अब इसी डीएम को लिखते हैं, छोटे से एलिमेंट का मास लिख लेते हैं भैया, m upon volume of cone, solid cone. ओहो हो, अब यहां समस्या है कि वॉल्यूम ऑफ कोन ही नहीं पता है, तब तो थोड़ा सा भैया मेंसुरेशन होता था ना एक, जिसमें कोन आता था, स्फीयर आता था, अपने पास सिलेंडर आता था, उन सब का थोड़ा डेटा वेटा याद कर लीजिए, सब जरूरत पड़ेगा physics में, बुझ रहे हैं कि नहीं।
बात को एकदम दिमाग में फिट करिएगा, फार्मूला नहीं याद रहेगा physics समझ नहीं आएगी, बुझे? चलो आओ देखो वॉल्यूम कितना, वॉल्यूम हो जाएगा अपने पास one upon three pi r square h. अब सवाल पैदा होता है इस डीवी के वॉल्यूम को लिखने का, तो जब हम इन डीवी भाई साहब का वॉल्यूम लिखेंगे तो इनका वॉल्यूम क्या होगा सर? तो दिख रहा है कि भैया ये एक डिस्क है जिसका एरिया जो है वो पाई एक्स स्क्वायर हो जाएगा और इसकी थिकनेस कितनी है, dy है। तो भैया इस डिस्क को अगर आप थोड़ा ध्यान से समझोगे तो ये बहुत छोटा सा सिलेंडर होगा और सिलेंडर का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो इसका रेडियस है एक्स, तो हम लिख देंगे क्या भैया पाई एक्स स्क्वायर, और इसकी थिकनेस है कितनी dy, that will be equivalent to dv. अब जब हम इस वैल्यू को उठा के यहां रखेंगे और YCOM कैलकुलेट करने चलेंगे तो बहुत बड़ा चैलेंज आपकी आंखों के सामने आने वाला है। डीएम की जगह लिख देंगे three m upon pi r square h into pi x square into y into d y. भैया three m pi r square h pi constant है, एक्स वेरिएबल है और वाई वेरिएबल है, और भैया डेरिवेटिव किसका है, dy का है। तो हम इसको इंटीग्रेट नहीं कर पाएंगे। तो इसको इंटीग्रेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको इंटीग्रेट करने के लिए आपको पहले x को y के फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जब तक आप इस x को y के फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर लेंगे तब तक आप YCOM नहीं निकाल पाएंगे। तो अब एक और नई कठिनाई पैदा हो गई क्या? नहीं, डायग्राम को ढंग से देखिए, आपके पास आंसर है। क्या भाई, हमको दिख रहा है कि हमारे पास एक ट्रायंगल है बड़ा वाला जिसका हाइट h है और जिसका बेस r है, और एक दूसरा छोटा ट्रायंगल है इसी के अंदर जिसका हाइट y है और बेस जो है वो x है। तो मैं क्या लिख सकता हूं, मैं इसी ट्रायंगल से एक डेटा निकालूं कि r बाई एच जो होगा वो मेरा x बाई y के बराबर होगा। देखो ये ट्रायंगल रहा आपके पास। अब यहां से x की वैल्यू लिखोगे तो x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, that is r by h into y. अब x उठा के यहां रख दो। जब बेटा जी ये, ये वाला x उठा के यहां रखेंगे तो ये देखिए ये पाई से ये पाई काट दीजिए, ये और ये m से ये m काट दीजिए। लीजिए भैया थोड़ा और सिंप्लीफाई कर देते हैं। अब जो कांस्टेंट टर्म है उसको बाहर कर दीजिए, तो three upon r square h को बाहर कर दिया और अब x की वैल्यू रख दी तो x की वैल्यू हमारे पास हो गई r square upon h square into y square into y into d y. और अब हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं जीरो से लेकर h तक और अब हमारा आंसर आ जाएगा। इस आर स्क्वायर से ये आर स्क्वायर भाई साहब कट जाएंगे, ये आर स्क्वायर से ये आर स्क्वायर कट गया और हमारे पास क्या हो गया, अगर हम इसको फर्दर देखें तो हमारे पास three upon h square into h, ये एच स्क्वायर और ये एच दोनों मिलकर हो गए एच क्यूब, और यहां हो गया y की पावर थ्री इंटू डी वाई और लिमिट जीरो से लेकर एच तक। आहा क्या बात है, मतलब यहां से हमको मिलेगा three upon h cube into y की power four by four, limit zero से लेकर एच तक, और जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा थ्री एच बाई फोर।
YCOM क्या आ गया? YCOM क्या आ गया बेटा जी? YCOM आ गया थ्री एच बाई फोर। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, अब हमारा काम बन गया यहां तक। YCOM निकल गया किसका? सॉलिड कोन का, सॉलिड कोन का थ्री एच बाई फोर, याद रखना। लेकिन बस यही याद रखना है कि ये YCOM कहां से है, ये ऊपर से है, कितना? थ्री एच बाई फोर। तो नीचे से कितना होगा? नीचे से होगा एच बाई फोर। याद रखिएगा ये बात कि ये जो कोन में centre of mass three H by four निकाले हैं, ये ओ पॉइंट से निकाले। अगर यही हम यहां से निकालते तो हमारा जो center of mass आता वो एच बाई फोर आता। ठीक है, चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। उसके बाद की कहानी, इसके बाद है आपके पास एक और center of mass की calculation, that is centre of mass of hollow cone. मैं इसको देता हूं आपको होमवर्क, और ये मेरा चैलेंज है आपसे कि आप मुझे इसका कैलकुलेशन बताएंगे, ठीक है, कि कैसे centre of mass of hollow cone निकालते हैं। ठीक है, अच्छा centre of mass of hollow cone का मैं फॉर्मूला आपको बता दे रहा हूं। इसका जो center of mass होता है YCOM, इसका जो center of mass होता है YCOM, ये आपका होता है टू एच बाई थ्री। कौन से साइड से? कौन से वाले साइड से? इसी कोने वाले साइड से, इस वाले साइड से जो आपका YCOM होगा, ये YCOM होगा टू एच बाई थ्री। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अब क्या करें सर? अब एक काम करते हैं, अब एक छोटा सा चार्ट बनाते हैं और समझते हैं, एक छोटा सा चार्ट बनाते हैं और सारे center of mass जिसको हमने कैलकुलेट किया था उन सबको यहां लिखते हैं। जैसे जैसे भाई सबसे पहले अगर हम बात करें, सबसे पहले अगर हम बात करें भाई रॉड की, देखो ऐसे बना लो बड़ा सा, ठीक है, चलिए बहुत अच्छा, ये आपके पास हो गया। ठीक है, ओके भाई, इसमें हमने एक पार्टीशन इधर कर दिया शेप्स का और उनके center of mass का, सेम एज एक पार्टीशन इधर खींच दिया, दो हो गया, एक पार्टीशन इधर खींच दिया। चलिए भाई बहुत अच्छा, अब इसमें बनाते हैं, अब और पार्टीशन बना लेते हैं, और पार्टीशन बना देते हैं, एकदम बढ़िया, सारा center of mass एक जगह पर, सारा center of mass एक जगह पर। ये रहा आपके पास, ये रहा आपके पास। ठीक है, चलिए देख लेते हैं सर क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं एक रॉड की। तो जब हम किसी रॉड के center of mass की बात करते हैं, जब हम किसी रॉड के center of mass की बात करते हैं, तो इस रॉड का जनरल center of mass जो होता है वो क्या होता है भाई? वो होता है अपने पास एल बाई टू।
Centre of mass क्या होता है? ये center of mass होता है L बाई टू, अगर इसकी लेंथ L है और मास M है तो, ठीक है। Centre of mass क्या होगा? Center of mass होगा L बाई टू। अच्छा सर, बहुत बढ़िया। इसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा था? इसके बाद हम लोगों ने इसका centre of mass, centre of mass कौन से एक्सिस में? XCOM that is equivalent to L by two, YCOM that is equivalent to zero, ठीक है। XCOM L by two, YCOM की वैल्यू शून्य के बराबर। बहुत बढ़िया, ग्रेट। अब चलिए दूसरा वाला देख लेते हैं। दूसरा हमने देखा था भैया, दूसरा हमने देखा था एक रिंग। क्या था? रिंग। कौन सा, कौन सा रिंग, कौन सा रिंग भैया? सेमी सर्कुलर रिंग, जिसका रेडियस कितना है? आर। और सेमी सर्कुलर रिंग का जो center of mass होता है भाई, यहां पर ये वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, तो आपका XCOM जो है वो शून्य हो जाता है, और YCOM की जो वैल्यू होती है ये बराबर हो जाती है आपके पास किसके, ये बराबर हो जाती है आपके पास two R by two R by pi, ठीक है। अच्छा, इसी का अगर आप क्वार्टर कर दोगे तो उसका center of mass, अगर आप इसी को क्वार्टर सर्कल में तोड़ दोगे, ध्यान से देखो, अगर आप इसी को ऐसे क्वार्टर सर्कल में तोड़ दोगे तो आपका center of mass क्या हो जाएगा? ध्यान से देखिएगा, अगर मैं इसी को क्वार्टर सर्कल में तोड़ दूंगा तो जो मेरा center of mass होगा, अब देखो ये अपने पास आर रेडियस है, क्वार्टर सर्कल कर दिया तो अब ये ना तो एक्स के अबाउट सिमेट्रिकल है ना तो वाई के अबाउट, तो XCOM जो होगा वो हो जाएगा आपके पास टू आर बाई पाई, और YCOM जो होगा ये भी आपके पास क्या हो जाएगा, ये भी आपके पास हो जाएगा two R by pi. XCOM की वैल्यू भी टू आर बाई पाई आएगी और YCOM की वैल्यू भी टू आर बाई पाई ही आएगी, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा। इसके बाद हम बात करने वाले हैं, इसके बाद हम बात करने वाले हैं अपने अगले शेप जिसका नाम है डिस्क, ठीक है। ये है हमारा डिस्क। अगर इस डिस्क की बात करी जाए तो इस डिस्क का रेडियस है आपका आर। इस डिस्क का रेडियस कितना है? इस डिस्क का रेडियस है आर। और ये जो डिस्क है, ये डिस्क भी, ये डिस्क भी कौन से एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है? तो वाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, तो मतलब XCOM आपका जो होगा, XCOM जो आपका होगा वो कितना होगा? XCOM will be equivalent to zero और YCOM will be equivalent to, YCOM will be equivalent to four R by pi, four R by three pi, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अच्छा, इसी का क्वार्टर कर देंगे तो क्या मिलेगा? क्वार्टर कर देंगे तो आपका XCOM भी फोर आर बाई थ्री पाई हो जाएगा और YCOM भी फोर आर बाई थ्री पाई हो जाएगा। जैसे देखिए, ये आपके पास, ये आपके पास एक डिस्क है जो कैसी है, जो किसके फॉर्म में है, जो क्वार्टर सर्कल के फॉर्म में है। इसका रेडियस कितना है? इसका रेडियस है आपके पास आर।
हाँ, इसका रेडियस है आपके पास, इसका रेडियस है आपके पास आर, ये भी आर है, ये भी आर है, ये क्वार्टर सर्कुलर डिस्क है। इसका CENTRE OF MASS कहीं यहां पर होगा और कितना होगा, कितना होगा सर? एक्स सीओएम आप लिखेंगे तो भी आप लिखेंगे four R by three pi, और वाई सीओएम जब आप लिखेंगे तो वाई सीओएम भी क्या लिखेंगे, that will be equivalent to four R by three pi. ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, इसके बाद अभी तो हम लोगों ने और वाले एक्स्ट्रा वाले तो सीखे ही हैं। क्या सीखे हैं भाई कि अगर अपने पास, अगर अपने पास कोई हॉलो हेमिस्फेयर, अगर अपने पास, अगर अपने पास कोई हॉलो हेमिस्फेयर हो, ये आपके पास है हॉलो हेमिस्फेयर, अगर आपके पास कोई हॉलो हेमिस्फेयर हो तो इसका जो CENTRE OF MASS होता है भैया, यहां पर भी ये कौन से एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है, ये जो है ये बेचारे भाई साहब किसके अबाउट सिमेट्रिकल है, ये वाई के अबाउट सिमेट्रिकल है, तो इनका एक्स सीओएम शून्य हो जाएगा और वाई सीओएम की वैल्यू हो जाती है आर बाई टू। ठीक है, वाई सीओएम हो जाता है आर बाई टू। लेकिन अगर यही आपका सॉलिड हेमिस्फेयर हो जाए, ध्यान दीजिए, अगर आपका क्या, क्या हो जाए, सॉलिड हेमिस्फेयर हो जाए, तो यही आपका वाई सीओएम जो है वो बदल के हो जाता है थ्री आर बाई एट के। और कोन का तो अभी जस्ट हमने देखा ही है, कोन का तो अभी जस्ट हमने देखा ही है कि अगर हॉलो कोन होगा तो उसका टू एच बाई थ्री होगा, और अगर आपका सॉलिड कोन होगा तो उसका centre of mass three H by three H by four होगा। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अब मैं आपको इस पर बेस्ड एक एक्सपीरियंस कराता हूं जेईई मेंस के एक क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, ये रहा आपके पास क्वेश्चन, ये जेईई मेंस का 17 मार्च 2021 का बढ़िया सा सवाल है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि a disc of mass m with uniform surface mass density sigma is shown in figure. The center of mass of the quarter disc, the shaded area, is at the position x by th-, x a by 3 pi, x a by 3 pi, where x is round off the nearest integer, a is an area, s is the area, area shown in figure. ठीक है, आपके पास ये क्वार्टर सर्कल है, इसका CENTRE OF MASS लिखना है, जिसका, जिसका भाई साहब रेडियस कितना है, जिसका रेडियस है ए। और अगर आपको इसका CENTRE OF MASS लिखना है तो आपको सिंपल सा फॉर्मूला पता है कि ये डिस्क का CENTRE OF MASS का जो फॉर्मूला होता है वो होता है four R by three pi, तो आपका आंसर हो जाएगा four A by three pi. यहां भी और यहां भी four A by three pi. बस आपको ये चार्ट याद रहे, ये CENTRE OF MASS के सारे फॉर्मूले याद रहे, बस खत्म बात। यही तो डायरेक्टली पूछ लिया, four R by three pi, four R by three pi calculate किया, हिट किया और आंसर निकाला और खुशी खुशी अपने घर चले गए। लो भाई, हो गया इसका सॉल्यूशन, यही इसका सॉल्यूशन है। अब जो गधा बच्चा होता है वो इसी में क्या करेगा, थीटा पे जाके एक एलिमेंट मानेगा डी थीटा, फिर उसका रेडियस लिखेगा, या इसका एक बेसिक एलिमेंट क्वार्टर रिंग रखेगा, फिर उसका CENTRE OF MASS निकालेगा, फिर इंटीग्रेट करेगा और आंसर लिखेगा।
लेकिन एक अच्छे बच्चे को सारा डेटा याद होना चाहिए, और अगर उसको डेटा याद रहेगा तो it is a question of just one minute. ठीक है, क्वेश्चन पढ़िए, समझिए, आंसर करिए और घर जाइए। इस तरह के आसान क्वेश्चन लगभग जेईई मेंस में चार से पांच आते हैं थ्रू आउट सिलेबस से। मतलब चार से पांच क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनको पढ़ के अगर आपको डेटा अच्छे से याद है तो आप बहुत बढ़िया से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं और उनको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, बहुत कम समय में जो आपको ठीक ठाक क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं उनके लिए समय निकाल कर देगा। चलिए आगे बढ़े सर, आगे बढ़ते हैं। ये तो कहानी हो गई भाई अपने पास center of mass की। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करते हैं, अब इसके बाद हम बात करते हैं सेंट्रॉइड ऑफ सेंटर के बाद अब हम जाएंगे centroid of, centroid of distributed mass bodies. कौन सी distributed mass bodies? Uniformly distributed mass bodies. Centroid of uniformly distributed, distributed mass bodies. समझिएगा, centroid of uniformly distributed mass bodies अपने पास कैसे निकालना है, ये क्या करते हैं, ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस को घुमा फिराकर आसान बना देते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं आपसे, सबसे पहले जब डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही है तो सबसे पहला जो डिस्ट्रीब्यूशन बनता है वो लेंथ के अलोंग बनता है। मतलब आपके पास रॉड्स रखी हुई है, एक रॉड है, दूसरी रॉड है, तीसरी रॉड है, ऐसे रॉड्स रखी हुई हैं। ठीक है भाई, और भैया उन सबको अरेंज किया गया है और फिर आपसे कहा जा रहा है कि आपको क्या बताना है, आपको बताना है कि इन सारी रॉड्स के अरेंजमेंट का center of mass क्या होगा। जैसे मैं आपको बताऊं कि मान लीजिए मैंने कहा कि ये आपके पास एक रॉड है, ये आपके पास दूसरी रॉड है और ये आपके पास ऐसे तीसरी रॉड है, ये तीन रॉड्स हैं, सबका लेंथ एल है, सबका लेंथ एल है, सबका मास एम है। मैं कह रहा हूं कि ये मेरी एक्स एक्सिस है और ये जो है ये मेरी वाई एक्सिस है, और मुझे क्या करना है, मुझे इस शेप का center of mass निकालना है। तो मैं इस शेप का center of mass कैसे निकालूंगा भाई? सब में मास का डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म होगा, यहां भी मास एम, यहां भी मास एम, मैं आपको समझा रहा हूं। तो देखिए बहुत ध्यान से समझिएगा, क्या भैया कि इसका जो center of mass होगा वो कहीं यहां होगा, मान लो कुछ भी एक्स वन वाई वन, इसका center of mass कहीं यहां होगा that is x two y two, और तीसरे वाले का center of mass कहीं यहां होगा that is x three y three. ठीक है, अच्छा एक काम करते हैं, लेंथ भी अलग अलग कर लेते हैं, L one M one, L two M two, L three M three. लेकिन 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 एक बात याद रखिएगा, lambda that is mass per unit length is constant, मतलब मास थ्रू आउट यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मास थ्रू आउट जो है वो आपका यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। और अब आपको ध्यान देना है लेंथ के अलोंग भैया अगर center of mass निकालना हो, जिसको सेंट्रॉइड बोला जाता है, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो भैया हम बात करते हैं जनरल फॉर्मूले का, तो जो एक्ससीओएम हम जानते हैं वो क्या जानते हैं, वो जानते हैं M one L one plus M two L two plus M three L three plus dot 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 M N L N, या हटाइए इसको, और, और अपना जनरल वाले फॉर्मूले पर आते हैं। हमारा जनरल फॉर्मूला क्या होता है, M one X one plus M two X two plus M three X three plus dot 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 M N X N and whole divided by, whole divided by M one plus M two plus M three plus dot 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 M N. चलो भैया, अब जब आप ये एक्ससीओएम लिखोगे तो भैया मास को क्या लिखोगे, ध्यान से देखो तो मास, इसका एम वन का मास क्या होगा, अगर लैम्डा कांस्टेंट है तो क्या इसको लैम्डा इंटू एल वन लिखा जाएगा? सोचो, लैम्डा इक्वल्स टू होता है आपके पास एम बाई एल, तो इसको क्या मैं lambda into L one into X one लिख सकता हूं, और एम टू को क्या lambda into lambda into L two into X two plus lambda into L three into X three plus dot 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 lambda into L N into X N divided by divided by lambda L one plus lambda L two plus lambda L three plus dot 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 lambda L N. ठीक है, ये अपने पास हो गया। अब ऊपर वाले में से तुम लैम्डा को कॉमन कर दो, तुम्हारा जनरल एक्ससीओएम का फॉर्मूला क्या बन गया, जनरल एक्ससीओएम का फॉर्मूला बन गया भैया L one X one plus L two X two plus L three X three, ओ हो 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 हो, plus L N X N and whole divided by, whole divided by L one plus L two plus L three plus dot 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 plus dot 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 L N. ये आपके पास बन गया, ये आपके पास बन गया बेटा जी एक्ससीओएम। ठीक है, अच्छा वाईसीओएम लिखना होगा तो क्या बन जाएगा, that is L one Y one plus L two Y two plus L three Y three plus dot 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 L N Y N upon L one plus L two plus L three plus L N. Mass गायब हो गया, मास गायब होकर किसमें कन्वर्ट हो गया, लेंथ में कन्वर्ट हो गया। अरे क्या बात है सर, बहुत बढ़िया। सेम एज अगर मैं एरिया की बात करूं, अगर मेरा का मास का डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो एरिया के अलोंग है, मतलब एक स्क्वायर की शीट ले ली, उसके ऊपर एक डिस्क रख दिया सेमी सर्कुलर, ठीक है, और भाई और क्या कर दिया, एक रिंग लगा दिया, नहीं रिंग तो नहीं लगा सकते, रिंग तो नहीं लगा सकते, एक ट्रायंगुलर लैमिना रख लिया, कुछ भी रख लिया। अगर ऐसी सिचुएशन आती है और फिर आपको center of mass निकालना पड़ता है तो भाई आप center of mass कैसे निकालेंगे? तो देखो सिंपल सा फॉर्मूला है। मान लो मैं आपसे कह रहा हूं कि ये आपके पास एक एक्स एक्सिस है और ये आपके पास एक वाई एक्सिस है। इसमें हमने क्या करना है, इसमें हमने एक ऐसे डिस्क रख लिया जिसका एरिया हो गया ए वन, ठीक है, एक इसके ऊपर ऐसे ट्रायंगल लगा दिया, ट्रायंगुलर लैमिना जिसका एरिया हो गया ए टू, और एक यहां पर हमने, एक यहां पर हमने ऐसे इधर डिस्क लगा दिया जिसका एरिया हो गया ए थ्री, ठीक है, ऐसे एन टाइप के शेप्स हमने कंसीडर कर लिए। अब क्या है, इन सब में, इन सब का, इसका जो मास है वो एम वन है, इसका जो मास है वो एम टू है, इसका जो मास है वो एम थ्री है। ध्यान से समझिएगा, ध्यान से समझिएगा भैया, बहुत बढ़िया से समझिएगा, बहुत मजा आएगा, बहुत आराम से आप इसको कर ले जाएंगे। अच्छा, मास का डिस्ट्रीब्यूशन बस याद रखना है कि जो सिग्मा है ना, that is constant.
और ये आपको मिलेगा ही मिलेगा, सिग्मा आपको कांस्टेंट मिलेगा ही मिलेगा। और अगर आपका सिग्मा कांस्टेंट है, अगर आपका सिग्मा कांस्टेंट है, सिग्मा क्या होता है? सिग्मा क्या होता है? Surface mass density, that is equivalent to M by A. क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो जब एरिया की बात आप करेंगे, एरिया में जब मास डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, अब जब आप center of mass निकालोगे तो XCOM कितना होगा? फॉर्मूला, जनरल फॉर्मूला वही, m1x1 plus m2x2 plus dot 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 mn xn divided by, divided by कितना? Divided by m1 plus m2 plus dot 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 mn। ठीक है, अरे भैया m1x1 plus m2x2 plus dot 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 mn xn upon m1 plus m2 plus dot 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 mn हो गया। बहुत बढ़िया। अब मास इक्वल्स टू हम यहां पर क्या लिख सकते हैं? यहां पर हम मास इक्वल्स टू लिख सकते हैं density into density into area. ठीक है भाई, तो जब आप यहां पे m1 लिखोगे तो क्या लिखोगे? सिग्मा इंटू a1, ध्यान से देखना, sigma into a1 into x1 plus sigma into a2 into x2 plus dot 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 sigma into an into xn and whole divided by, whole divided by m1 को क्या लिखा जाएगा? M1 को लिखा जाएगा भाई sigma into, sigma into a1 plus sigma into a2 plus dot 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 sigma into an। मतलब अपने पास जनरल फॉर्मूला क्या आ गया? अपने पास जनरल फॉर्मूला आ गया a1x1 plus a2x2 plus dot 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 an xn divided by, divided by अपने पास कितना हो जाएगा? a1 plus a2 plus a1 plus a2 plus a। ये हो गया अपने पास एरिया के अलोंग का फॉर्मूला। सेम एज ऐसे ही फॉर्मूला वॉल्यूम के अलोंग बन जाता है। अच्छा सर, एरिया के अलोंग अगर YCOM लिखना हो तो कैसे लिखेंगे? अगर एरिया में YCOM लिखना होगा, ये XCOM निकला, अगर आपको YCOM लिखना होगा तो आप क्या लिखोगे? a1 y1 plus a2 y2 plus dot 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 an yn whole divided by a1 plus a2 plus dot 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 a। खत्म बात। ठीक है, चले आगे बढ़े, आ जाओ भाई। नेक्स्ट वन इज वॉल्यूम के अलोंग डिस्ट्रीब्यूशन, वॉल्यूम के अलोंग डिस्ट्रीब्यूशन, वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन। तो जब वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करोगे तो यही फॉर्मूला क्या बन जाएगा? देखो अब यही फॉर्मूला क्या बन जाएगा, तो XCOM बन जाएगा आपके पास m1 v1 plus m, m1, sorry, v1 x1, XCOM हो जाएगा क्या v1 x1 plus v2 x2 plus dot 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 vn xn whole divided by, whole divided by v1 plus v2 plus dot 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 vn। Similar, ठीक है। अच्छा YCOM लिखना होगा सर, YCOM लिखना होगा तो कोई बात नहीं सर, हम क्या लिख लेंगे v1 y1 plus v2 y2 plus dot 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 vn yn whole divided by v1 plus v2 plus dot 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 vn। अच्छा सर, ये सब बताने के पीछे बस मेरा एक ही पर्पस था कि हर साल इससे एक सवाल पूछा ही पूछा जाता है। इन तीनों में से एक फॉर्मूले का क्वेश्चन आपको हर साल देखने को मिल जाता है। तो भाई इसको बहुत ढंग से पढ़ लीजिएगा, इसके क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा, तभी जाके मजा आएगा, वरना मजा वजा नहीं आएगा। बात समझ रहे हैं? ये सब आसान हिस्से हैं, ये वो हिस्से हैं जिनसे डायरेक्टली डायरेक्टली सवाल पूछा जाता है और आप करके आगे बढ़ जाइए और भाई चार नंबर अपने सिक्योर कर लीजिए। कम मेहनत में आराम से चार नंबर आप इसमें सिक्योर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। यस सर, कहानी को आगे बढ़ाते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। देखिए अब इसी फॉर्मूले पर बेस्ड आपके सामने एक क्वेश्चन है, कह रहा है the position vector of centre of mass RCM of an asymmetric uniform bar of negligible area of cross section as shown in figure. इसका center of mass अपने को निकालना है, इसका center of mass निकालना है। हम कैसे इसका center of mass कैलकुलेट करेंगे सर? देखिए हमको क्या पता है, इस रॉड का लेंथ कितना पता है, 2L। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। इसका XCOM कितना पता है? देखो भैया इसका XCOM, ये मेरे पास ओरिजिन है 0, 0, तो जब इसका मैं XCOM लिखूंगा तो ये कितना लिखूंगा, ये L हो जाएगा। और इसका YCOM, इसका YCOM क्या होगा, इसका YCOM भी L होगा। दिख रहा है ना, ये इसका center of mass होगा। भैया ये जो डिस्टेंस है ये L है, ये जो डिस्टेंस है ये L है, ये डिस्टेंस जो है वो भी क्या है, L है, तो L कॉमा L लिख दिया। अच्छा इसका लेंथ कितना है, इसका लेंथ L है, और इसका center of mass क्या है भाई, कैपिटल L लिखो यार, वरना तुम लोग कहोगे मास्टर एक जगह कैपिटल L लिख रहा है, एक जगह स्मॉल एल लिख रहा है, कहीं हम गलती से दोनों को अलग अलग ना समझ लें। ठीक है, चलिए भैया आपका ये संदेह भी दूर कर देते हैं। तो अब देखिए इसका center of mass यहां होगा, तो यहां होगा तो यहां से कितनी दूर होगा, एक्स में होगा 2L, एक्स में होगा 2L और वाई में होगा कितना, वाई में होगा L by two. ठीक है, बहुत अच्छा, वेरी गुड। ये आपके पास L by two. अच्छा इसका देखेंगे तो center of mass यहां होगा, तो इसका center of mass कितना होगा, ये 2L है, ये 2L है और ये आपके पास L by two है। ध्यान से देखो, ये 2L है और ये आपके पास L by two है, तो इसका जब कोऑर्डिनेट लिखोगे L लेंथ का, इसका भी लेंथ L है, और इसका जब कोऑर्डिनेट लिखोगे तो क्या लिखोगे, 2L plus L by two, that is equivalent to, that is equivalent to 5L by two, that is equivalent to 5L by two, और दूसरा कितना हो जाएगा, Y में कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब आपको XCOM निकालना है। अब जब आप XCOM निकालोगे, YCOM निकालोगे तो फॉर्मूला क्या लिखोगे, XCOM equals to L one X one. देखो यहां पे अपने पास L one X one plus L two X two plus L three X three divided by तीन ही थे, divided by L one plus L two plus L three. लो बेटा, तो XCOM कितना निकल के आ गया, देखो तो L1 की वैल्यू है आपके पास 2L, और भैया x1 कितना है अपने पास, x1 है अपने पास L, ओहो लिख दिया, प्लस L2 कितना है, L2 है अपने पास L, और x2 कितना है, x2 है 2L।
ठीक है भाई, चलो प्लस अपने पास L3 कितना है, L3 भी है आपके पास L, और x3 की वैल्यू कितनी है, that is five L by two, लिख दिया भाई। And whole divided by, whole divided by L1 कितना है टू एल, L2 कितना है L, और L3 कितना है L। ये आपके पास हो गया XCOM। Solve करिए, XCOM solve करेंगे तो कितना हो जाएगा भैया, L L cut जाएगा, ऊपर से L common कर लो तो ये क्या बचेगा, ये आपके पास हो जाएगा two plus two plus five by two divided by, divided by कितना, डिवाइडेड बाई फोर। अब सॉल्व कर लो, दो दो चार, चार दो आठ, आठ पांच तेरह, तेरह बटे आठ, थर्टीन बाई एट एल आ गया। ये आपका XCOM आ गया। देखो XCOM कहीं कहीं है, थर्टीन बाई एट क्या है, यस एक जगह साला बीज होगा, ये सही आंसर हो जाएगा, YCOM निकालने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन अगर फिर भी हमको YCOM निकालने की जरूरत पड़ी बेटा, तो क्या तुम निकाल सकते हो बेटा? बिल्कुल निकाल सकते हो बेटा, निकाल सकते हो ना। अरे क्या करना है, YCOM निकालेंगे मास्टर साहब तो लिख देंगे L one Y one plus L two Y two plus L three Y three upon L one plus L two plus L three. ले इसे घुमाता रहता है और कुछ नहीं करेगा। कह देगा कभी CENTRE OF MASS की पोजीशन दे देगा, कह देगा रिलेशन बताओ, कह देगा रेशियो बताओ, यही सब कुछ नहीं। ले भाई एल वन कितना है, एल वन कितना है, एल वन है अपने पास टू एल। लो वाई वन कितना है, वाई वन है अपने पास एल, एल टू कितना है, एल टू है अपने पास एल, वाई टू कितना है, एल बाई टू। अरे बहुत बढ़िया। एल थ्री अपने पास कितना है, एल थ्री अपने पास एल है, वाई थ्री कितना है, शून्य है, डिवाइडेड बाई अपने पास कितना हो जाएगा फोर एल। सॉल्व कर लो कितना हो जाएगा। देखो भैया हम तो कह रहे हैं सबका एल कट जाएगा, चार दो आठ, आठ एक नौ, नौ बाई आठ, ठीक है। अरे गलत किए क्या कुछ भैया? हाँ भैया गलत किए, नहीं गलत किए भाई, पागल हो क्या? अरे ये टू, दो दूना चार, चार एक पांच ना, ठीक तो है, फाइव एल बाई एट आ गया और फोर टू जाए एट, ठीक तो है। इसको सॉल्व करोगे फाइव एल बाई एट आ जाएगा और तुम्हारा जो होगा वो बी आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, खत्म बात, खुशी खुशी घर जाओ। इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आओ दिखा देते हैं और दिखाते हैं तुमको एक सवाल और दिखाते हैं। देखो एक और बढ़िया सवाल है, ये कह रहा है in the figure shown ABC is a uniform wire, ठीक है, if centre of mass of wire of centre of mass of wire lies vertically below point A, A point के कहीं नीचे लाई कर रहा है CENTRE OF MASS भैया, तो अपने से कहा गया देन बीसी अपॉन एबी, इस बीसी अपॉन एबी का रेशियो क्या होगा? ठीक है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है मास, हम कह रहे हैं कि इसकी लेंथ को मान लीजिए L1 और इसकी लेंथ को मान लीजिए L2 और ये आपका CENTRE OF MASS होगा, और इस CENTRE OF MASS का इसको कर दीजिए zero comma zero, zero comma zero, game खत्म, सॉल्व सॉल्व, खत्म बात, आगे बढ़ जाओ। देखो क्या क्या भैया बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, कैसे बढ़ते हैं, कैसे बढ़ते हैं? ये जो होगा ये आपके पास कितना हो जाएगा, ये जो मिलेगा आपको ये वैल्यू हो जाएगी L one cos sixty, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है एल वन बाई टू। लो तो हमको पता है कि जो हमारा XCOM है वो किसके बराबर है, वो बराबर है एल वन बाई टू के। और अब XCOM लिखने आ गया तो हमारा काम बन जाएगा, XCOM लिखने आ गया तो हमारा काम बन जाएगा। अब देखिए सर कैसे लिखेंगे XCOM, तो हम कह रहे हैं उसके लिए पहले तो आप कोऑर्डिनेट डिफाइन करिए, यहीं से तो XCOM निकाले हैं ना आप, कितना L बाई टू लीजिए। अब जब आप CENTRE OF MASS का कोऑर्डिनेट लिखेंगे तो यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा L by two comma L by two comma L two by two comma zero. देखो ये जो हम माने थे पूरी लेंथ L2 माने थे, तो इसका जो इस रॉड का जो CENTRE OF MASS होगा वो कितना होगा, वो होगा L2 by two और दूसरा होगा जीरो। अच्छा L1 का CENTRE OF MASS कहां होगा, L1 का CENTRE OF MASS कहां होगा बेटा जी, L1 का CENTRE OF MASS X में कहीं यहां होगा, that is equivalent to, that is equivalent to L1 by two. तो अगर यहां से L1 by two है तो यहां से कितना होगा, ये अपने पास L1 by two है तो इसके कोऑर्डिनेट में लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, तो एक मेरे पास हो जाएगा L1 cos 60, L1 by two cos 60। ये पूरी लेंथ जो थी, ये पूरी लेंथ जो थी ये L1 थी, तो ये आधी लेंथ कितनी हो जाएगी इसकी, ये देखो इसका जो CENTRE OF MASS लाई करेगा वो तो L1 by two होगा, ये कोऑर्डिनेट होगा वो। लेकिन समझो ना बात को, ये कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होगी, ये अपने पास जो है, ये अपने पास जो है, ये अपने पास है L1 by two. इससे ये जो वैल्यू निकालोगे ये आपके पास हो जाएगी L1 by two cos sixty. तो इसके कोऑर्डिनेट्स को अगर मैं लिखूं तो मैं लिख सकता हूं L1 by four, क्योंकि cos 60 की वैल्यू होती है अपने पास कितनी, cos 60 की वैल्यू होती है अपने पास 1 बाई टू, तो ये हो गया अपने पास L1 by four. अच्छा भाई अगर हम y की बात करें तो इधर आएगा sin 60, तो ये आपके पास हो जाएगा L1, L1 by two और sin 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो ये आपके पास हो गया, ये आपके पास कितना हो गया, ये आपके पास हो गया root three L one by four. लो XCOM तुमको पता है तो तुम डायरेक्टली XCOM का जनरल फॉर्मूला लगा सकते हो क्या, L one X one plus L two X two upon L one plus L two. ले भाई कर लेते हैं। तो XCOM की वैल्यू कितनी है, XCOM की वैल्यू है एल वन बाई टू, ठीक है। अच्छा एल वन एक्स वन, अब जब हम इस एल वन एक्स वन की वैल्यू रखेंगे तो एल वन तो हो गया अपने पास एल वन, और इसका एक्स वन कितना है, इसका एक्स वन है अपने पास एल वन बाई फोर, ठीक है, प्लस एल टू, और एक्स टू कितना है, एक्स टू कितना है भैया, एक्स टू है आपके पास, एक्स टू है आपके पास L two by L two by two divided by, divided by L one plus L two. लो हो गया। अब यहां से क्या मिला, अब यहां से मिला L one by two equals to L one square by four plus L one square by four plus L two square by two upon L one plus L two को इधर लेके आए तो ये हो गया अपने पास एल वन प्लस एल टू।
ठीक है, अब क्या करो, अब दो से इसको काट दो सबको, अब तो बस केवल गणित लगानी है। तो L1 plus L2 into L1 ये बराबर हो जाएगा आपके पास किसके, ये बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा हमारा L1 square by four, L1 square by two plus L2 square के। तो ये हमारा हो जाएगा L1 square by two plus L2 square के। ठीक है, चलो अब इसको सॉल्व करो तो क्या मिलेगा, L1 square plus L1 L2 plus अपने पास ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्वल्स टू, ये अपने पास equals to L1 square by two plus L2 square. अब इधर लेके आओ, अब जब इधर लेके आओगे इसको तो ये तुम्हारे पास मिल जाएगा L1 square by two plus L1 L2 minus L2 square that is equivalent to zero. Quadratic equation बन गया। अब इसमें L1 को वेरिएबल मान लो और L2 को कांस्टेंट मान लो, तुम्हें रेशियो बन के मिल जाएगा। तो देखो क्या होगा, जब तुम इसको सॉल्व करोगे तो इसको लिख सकते हो L1 square plus two L1 L2 minus two L2 square equals to शून्य। ठीक है, अब भैया L1 की वैल्यू क्या मिलेगी, minus b that is minus two L two plus one minus under b को plus minus under root of b square minus four A C. तो b की वैल्यू कितनी है, b की वैल्यू है आपके पास टू एल टू, तो इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर हो जाएगा फोर एल टू स्क्वायर। ये अपने पास हो जाएगा, ये अपने पास हो जाएगा four L two B square, B square that is two L two, it is equal to four L two का, फोर एल टू का स्क्वायर। ठीक है, माइनस फोर ए सी करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फोर टू जा एट, ये अपने पास कितना हो जाएगा eight, eight L two square हो जाएगा। ठीक है, यहां पे अपने पास वन था, and divided by two A, तो डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा। तो यहां से एल वन का वैल्यू कितना आ जाएगा, देखिएगा एल वन का वैल्यू अपने पास कितना आ जाएगा, तो एल वन का वैल्यू आ जाएगा minus two L two plus minus under root of, plus minus under root of आठ चार बारह, ये अपने पास हो गया ट्वेल्व एल टू का स्क्वायर। तो तीन चौक को बारह लिख सकते हैं, मतलब फोर, मतलब टू रूट थ्री लिख सकते हैं इसको, डिवाइडेड बाई आपके पास टू हो जाएगा। तो एल वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो एल वन की वैल्यू आ जाएगी अपने पास भैया minus L two plus, minus नहीं लिख सकते, माइनस नहीं लिख सकते, क्यों नहीं माइनस लिख सकते, क्योंकि अगर आपने माइनस लिखा तो आपका L1 जो है वो नेगेटिव आ जाएगा, और हमको दिख रहा है, हमको दिख रहा है कि हमारा जो L1 है वो पॉजिटिव है, हमारा L1 negative नहीं है। तो भैया माइनस एल टू और माइनस अपने, और अपने पास कितना हो जाएगा प्लस रूट थ्री, ध्यान देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, plus root three L two हो जाएगा। तो L1 upon L two को लिख लिया जाए तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, ये हो जाएगा आपके पास रूट थ्री माइनस वन। तो ये अपने पास आंसर कितना आ जाएगा, रूट थ्री की वैल्यू हो गई one point seven three two minus one, तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना, ये आ जाएगा zero point seven three two.
That is L one upon L two. तो अपना कौन सा आंसर होगा भाई, अपना कौन सा आंसर होगा भाई? अरे वाह, इसमें तो कोई है ही नहीं। अरे भाई हमारे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, बीसी अपॉन एबी। बीसी हमने क्या माना है L2, और एबी हमने क्या माना है, एबी हमने माना है L1। तो मतलब हमको क्या निकालना है, L1 अपॉन L2 की L2 अपॉन L1, और L2 अपॉन L1 जो होगा ये किसके बराबर हो जाएगा, one upon zero point seven three two. तो ये लगभग 1.3 के करीब जाएगा। हाँ भैया 1.3 के करीब जाएगा। अपने पास कोई है क्या? यस 1.37। तो ये अपने पास हो जाएगा 1.37। तो सही आंसर हो जाएगा आपका सी। बढ़िया सवाल था, अच्छा क्वेश्चन था। सोचिए सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन, अगर आपको अगर आपको फॉर्मूला अच्छे से याद हो, फॉर्मूले का एप्लीकेशन अच्छे से याद हो, कैसे उसको अप्लाई करते हैं ये आपको क्लियर हो, तो आप इस तरह के क्वेश्चंस बहुत आसानी से लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए इसी पर बेस्ड मैं आपको एक क्वेश्चन दे दे रहा हूं एज अ होमवर्क, और मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्वेश्चन है भाई आपके पास कि आपके पास एक रॉड है ऐसे रखी हुई है, इस रॉड की लेंथ है भाई साहब 2 मीटर, ठीक है, इस रॉड की लेंथ है आपके पास 2 मीटर, और उसके बाद फिर एक दूसरी रॉड रखी हुई है वो ऐसे रखी हुई है। इस रॉड की जो लेंथ है ये है आपके पास रूट टू मीटर, और ये यहां से 45 डिग्री पर रखी है, ठीक है, और एक रॉड इधर रखी है, एक रॉड इधर रखी है, इसकी जो लेंथ है ये है आपके पास 5 मीटर, बड़ी सी है ये, ये बड़ी सी है, इसकी जो लेंथ है ये है आपके पास 5 मीटर। अरे भाई ठीक है, और भैया इसका यहां से जो एंगल बन रहा है ये बन रहा है 37 डिग्री। अब आपसे कहा गया कि ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है, इसका center of mass बताइए। अब आपको क्या करना है, इसका center of mass कैलकुलेट करना है कि इसका center of mass कहां होगा, यहां से। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कोऑर्डिनेट्स लिखने आने चाहिए। जो जब आप इसका कोऑर्डिनेट लिखोगे तो इसकी पूरी लेंथ, ध्यान से देखो ये रूट टू है ना, तो पूरी लेंथ कितनी होगी, इसकी आधी लेंथ कितनी होगी, root two by two, that is one by root two, ठीक है, वन बाई रूट टू। इसका जो कंपोनेंट इधर आएगा कॉस 45, जो कंपोनेंट इधर जाएगा वो कितना होगा साइन 45। ध्यान से देखिए, अगर मैं इतनी लेंथ की बात करूं तो ये मेरे पास रूट टू मीटर है, रूट टू मीटर है। चलिए इसको आसान कर देता हूं, मैं आपके लिए टू रूट टू मीटर कर देता हूं। तो अगर मैं इसको टू रूट टू मीटर कर दूं तो ये जो लेंथ हो जाएगी ये टू रूट टू मीटर का आधा, that is equivalent to, that is equivalent to root two metre, और रूट टू कॉस 45 कितना होता है, कॉस 45 की वैल्यू वन बाई रूट टू, मतलब इसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा वन कॉमा वन। समझे? अरे बूझे कि नहीं बूझे? इसका कोऑर्डिनेट हो गया वन कॉमा वन। इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, इसका कोऑर्डिनेट होगा सेंटर पर भैया माइनस वन कॉमा जीरो। ध्यान से देखो, और इसका जो कोऑर्डिनेट होगा वो कितना होगा, वो यहां से होगा तुम्हारा कितने पर, यहां से होगा तुम्हारे पास, यहां से होगा तुम्हारे पास, मान लो कि भैया ये पांच मीटर है तो ये 2.5 पर होगा, तो इधर कितना आएगा, इधर आपके पास आएगा, देखो ये वैल्यू जो होगी ये x होगा, ये जो वैल्यू होगा ये y होगा, तो x जो होगा वो आपके पास होगा 2.5 cos 37, ठीक है, और y जो होगा वो कितना होगा, वो होगा 2.5 sin 37। cos 37 की वैल्यू कितनी होती है, cos 37 की वैल्यू होती है अपने पास 4 बाई फाइव, तो ये 0.5 मतलब एक कोऑर्डिनेट इसका हो जाएगा, एक कोऑर्डिनेट इसका हो जाएगा 2 और दूसरा कोऑर्डिनेट हो जाएगा इसका 1.5। लीजिए अब आपको पता चल गया x1 y1, x2 y2, x3 y3। कैसे कर रहे हैं भैया, 0.5 मल्टीप्लाइड बाई 3 करेंगे, मल्टीप्लाइड बाई 3 करेंगे तो 1.5 ही तो आएगा। अब आपको x1 y1, x2 y2, x3 y3 पता है, आपको l1 l2 l3 पता है। आप सिंपल फॉर्मूला लगाएंगे XCOM के लिए क्या, XCOM के लिए क्या, l1 x1 plus l2 x2 plus l3 x3 upon upon L1 plus L2 plus L3। बस कैलकुलेट करेंगे आंसर आ जाएगा। सेम एज YCOM निकाल देंगे, वैल्यू रखेंगे, आंसर आ जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन फ्रीक्वेंटली जेईई मेंस में पूछे जाते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस की ढंग की प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस किए रहेंगे सर तो ये ऐसे क्वेश्चंस आराम से आप कैलकुलेट कर ले जाएंगे। ठीक है, चलिए कहानी को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। और, और आगे बढ़ाने में क्या है, अब हम देखते हैं अपने एरिया वाले सवाल। कहां गया भैया, एरिया वाले सवाल पर आ जाओ। देखो अब देखो ये एक सवाल है तुम्हारे पास, कह रहा है the coordinates of centre of mass of a uniform flag shaped lamina, ठीक है, थिन फ्लैट प्लेट है ये, ये एक thin flat, thin flat plate type flag है और जिसका मास है 4 केजी। आपसे कह रहा था coordinates of the same are shown in figure are. इसका जो CENTRE OF MASS होगा वो आपको कैलकुलेट करना है। आप CENTRE OF MASS कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो देखिए सबसे पहले आप ढूंढेंगे कि एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस कहां होगी। तो सवाल में यहां कोऑर्डिनेट मार्क किया है जीरो कॉमा जीरो, इसका मतलब ये वाली जो मेरी एक्सिस है ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, और ये वाली जो मेरी एक्सिस है ये कौन सी एक्सिस है बेटा जी, ये वाली एक्सिस मेरी वाई एक्सिस है। तो मैं यहां से एक लाइन खींच दूं, पूरे पर मास जो है 4 केजी का वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, आपको इस 4 केजी की कहीं जरूरत ही नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी? क्योंकि जब मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हम CENTRE OF MASS निकालने के लिए भैया कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, यहां पर मास सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूटेड है तो हम CENTRE OF MASS, जब XCOM की बात करेंगे तो लिखेंगे m1x1 plus m2x2। ना बेटा ना बेटा, जब मास, मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है एरिया में तो फॉर्मूला लिख लो a1x1 plus a2x2, दो ही एरिया है, अपॉन a1 plus a2। सारा गेम होता है x1 और x2 coordinates लिखने में, बस कोऑर्डिनेट लिख ले गए काम बन जाएगा तुम्हारा। तो मैं कह रहा हूं इसको दो प्लेट में डिवाइड कर दो, ठीक है। ये हो गया आपका अपर प्लेट, ये हो गया आपका लोअर प्लेट, और इनके CENTRE OF MASS मार्क कर दो। भाई इसका CENTRE OF MASS कहां होगा, यहां से आधे मीटर पर होगा डेफिनेटली भाई, तो इसका जो कोऑर्डिनेट होगा ये कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा वन बाई टू। और ये लेंथ कितनी है, ये है आपके पास जीरो कॉमा टू, मतलब एक कोऑर्डिनेट आपका आधा हो जाएगा एक, मतलब आपके पास एक्स वन हो गया one by two, Y one हो गया आपके पास वन। सेम एज अगर आप यहां पर बात करेंगे ये कोऑर्डिनेट होगा, तो भैया एक तो आपके पास ये हो जाएगा, ये वाली वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी, ये वैल्यू आपके पास हो जाएगी, ये तीन है, ये आपके पास टू कॉमा थ्री है। ध्यान से देखिए यहां से लेकर यहां तक की लेंथ कितनी है, दो है भैया, ये जीरो कॉमा थ्री है, ये टू कॉमा थ्री है, तो इसका सेंटर कितना हो जाएगा, एक वन हो जाएगा। मतलब x2 की वैल्यू वन हो जाएगी और y2 की वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी। तो कैसे निकालेंगे ये देखिएगा बेटा जी, ये आपके पास कितना है, ये ये टू है और ये थ्री है, मतलब ये एक है, तो ये कितना होगा, ये वन बाई टू होगा, यहां से लेकर यहां तक ये वन बाई टू होगा। लेकिन आपको यहां से चाहिए इस एक्सिस से, तो ये वन है, ये अपने पास कितना है, ये टू है और ये अपने पास वन बाई टू है, तो ये अपने पास हो जाएगा कितना, five by two, that is one comma five by two. क्या ये बात आपको समझ आई? कुछ नहीं करना है, बस इस एक्सिस से इसका CENTRE OF MASS का कोऑर्डिनेट लिख देना है, दैट्स इट। भैया centre of mass L by two और बी बाई टू पर होता है, तो एल बाई टू पूरा कितना था, दो, तो कितने पे हो गया, आधे पर। ये पूरा कितना था, पूरा था एक, तो इसका हो गया आधा, लेकिन यहां से लिखना है, एक्स एक्सिस आपकी ये रही, तो यहां से कहां है ये, यहां से यहां से लेकर ये कितना है, ये आपका पूरा दो है, ये आपके पास वन बाई टू है, तो ये हो जाता है टू प्लस वन बाई टू। तो टू प्लस वन बाई टू की बात करेंगे तो आपके पास हो जाएगा फाइव बाई टू। और जब आप एक्स सी ओ एम कैलकुलेट करने जाएंगे तो ए वन कितना है, देखिएगा ए वन कितना है सर, ए वन है आपके पास length into breadth, length into breadth, length कितना है, लेंथ आपके पास दो, ब्रेड्थ आपके पास वन, तो ये हो जाएगा two into one into X one कितना है, एक्स वन है आपके पास one by two plus A two कितना है, ए टू है बेटा जी, अगर मैं ए टू की बात करूं तो ए टू का लेंथ कितना है, ए टू का लेंथ है भैया ये आपके पास हो गया दो और ये आपके पास हो गया एक, तो ये भी हो जाएगा टू इंटू वन। और एक्स थ्री एक्स टू अपने पास कितना है, एक्स टू की वैल्यू है वन डिवाइडेड बाई दो, एक कमे दो, दो एक कमे दो, मतलब टोटल कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा सर। इससे ये कट जाएगा, ये एक हो जाएगा और दो एक तीन हो जाएगा, तो ये आपके पास थ्री बाई फोर हो जाएगा X C O M. Three by four हो गया आपके पास एक्ससीओएम, थ्री बाई फोर का मतलब कितना है, तीन हो गया, थ्री जीरो हो गया, चार सते अट्ठाईस, चार पच्चे बीस, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। वाह भाई साहब, एक हो गया अपने पास 0.75 यहां पर है, एक 0.75 यहां पर है, दूसरे के लिए आपको YCOM निकालना पड़ेगा। जब आप YCOM निकालोगे, YCOM निकालोगे तो क्या लिखोगे, that is A one Y one plus A two Y two upon Upon A one plus upon A one plus A two, खत्म बात। ए वन कितना है, ए वन दो है, वाई वन कितना है, वाई वन वन है, ए टू कितना है, दो है, वाई टू कितना है, Y two five by two है, डिवाइडेड बाई चार है, तो ये अपने पास दो हो गया, और ये अपने पास कितना हो गया, ये अपने पास पांच हो गया, ये अपने पास चार हो गया, तो ये अपने पास हो गया सात बटे चार, और इसको अगर हम देखेंगे तो चार एक कम है चार हो जाएगा, ठीक है। अच्छा बहुत बढ़िया, और भाई कितना बचा, तीन बचा, तो चार सते अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है, 1.75 हो जाएगा। तो हमारा सही आंसर कौन सा हो जाएगा, तो हमारा सही आंसर सी हो जाएगा। ये हमको पता चल जाना चाहिए, ये हमको क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। अब देखिए 8 जनवरी 2020 के इस सवाल में ऐसा क्या है जो आप नहीं कर सकते हैं। गधा लोग, कुछ लोग होता है वो ये 4 केजी पीछे परेशान रहता है, 4 केजी का मास दिया है, अरे भैया यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मास वास गया तेल लेने, सीधे फॉर्मूला लगाओ A one X one plus A two X two upon A one plus A two. अच्छा अगर मास नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाए तब आपको मास निकालना पड़ेगा, तब आप ये नहीं लिख पाओगे फॉर्मूला, तब आपको लिखना पड़ेगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। 99.9% केसेस में मास अलग नहीं होता है। अगर मास अलग भी हो जाता है तो अपने को पता है कि ये जो मेरा ए वन एक्स वन आया है ये कैसे आया है, ये सिग्मा इंटू ए वन करके आया है। तब हम क्या करेंगे, तब सिग्मा वन इंटू ए वन लिखेंगे, सिग्मा टू इंटू ए टू लिखेंगे, सिग्मा वन और सिग्मा टू कटेंगे नहीं, कॉमन नहीं है, डिनोमिनेटर से कटेंगे नहीं, दैट्स इट, और कुछ नहीं, ठीक है। चले कहानी को आगे बढ़ाएं बेटा, आ जाओ। अब एक आध सवाल और देख लेते हैं। एक सवाल ये रहा, ये मैं आपको होमवर्क देना चाहूंगा, मेंस 24 फरवरी 2021 का सवाल है, बढ़िया सवाल है कि एक अपने पास स्फीयर है, उस स्फीयर, सॉरी, एक अपने पास डिस्क है, उस डिस्क में से ए बाई टू डिस्क का, ए बाई टू का रेडियस का एक डिस्क काट के बाहर निकाल दिया गया। तो अब अगर आपको इसका center of mass लिखना है तो कैसे लिखोगे, तो इसको दो शेप मानोगे, ध्यान देना, एक शेप आपका बड़ा वाला होगा, एक शेप आपका छोटा वाला होगा। ये आपका ओरिजिन है, ये आपका ओ कह रहा है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो कहा जा रहा है the centroid of the remaining circular portion with respect to the point O, इस पॉइंट ओ के रिस्पेक्ट में कितना होगा, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, तो मैं कह रहा हूं, मैं एक बात ध्यान से इसमें देख रहा हूं, मैं होमवर्क देना चाह रहा था लेकिन अब नहीं दूंगा। भैया देखो ये मेरा कौन सी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल दिख रहा है, मैंने अपनी मर्जी से इसको वाई डैश एक्सिस मान लिया। देखो वो सब मैं कर सकता हूं, मैं एक्सिस अपने हिसाब से मान सकता हूं। मुझे दिख रहा है कि ये कौन सी एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल है। ओ भाई साहब ये जो है ये हमारा सिमेट्रिकल है, कौन सी एक्सिस के अबाउट, एक्स एक्सिस के अबाउट, मतलब वाई सी ओ एम मेरा कितना होगा, जीरो होगा। मतलब हमको एक्स सी ओ एम ही निकालना है, और एक्स सी ओ एम की वैल्यू कितनी होगी, एक्स सी ओ एम की वैल्यू कितनी होगी, तो उसके लिए हमको क्या करना है, ये मेरा पूरा शेडेड रीजन था, इसमें से हमने इतना हिस्सा काट कर निकाल दिया, तो इसका center of mass क्या होगा, जीरो कॉमा जीरो, और इसका center of mass क्या होगा, इसका center of mass यहां से देखो ना, ये तुम्हारे पास हो जाएगा A by two comma zero.
ठीक है, इसका एरिया कितना, इसका एरिया होगा पाई ए स्क्वायर और इसका एरिया होगा pi a square by four. अब जब आप एक्ससीओएम लिखोगे तो क्या लिखोगे, क्या लिखोगे? अगर तुम इसको ए मानोगे तो ये तुम्हारे पास कितना हो जाएगा, ये तुम्हारे पास फोर ए हो जाएगा। तो जब एक्ससीओएम लिखोगे तो लिखोगे four a into zero plus four a, इस पूरे का जो सेंट्रॉइड है वो कितना है, जीरो कॉमा जीरो, तो four a into zero plus a into a into कितने पर है, ए बाई टू पर। ध्यान देना, बस यही गड़बड़ होता है, यहां हमको प्लस नहीं करना है। इतना हिस्सा काट के निकाला गया है, मतलब इतना एरिया घटा है, तो ये एरिया जो होगा ये हमारा नेगेटिव एरिया होगा, इसको हम माइनस ए की तरह लिखेंगे। सेम एज यहां पर जाएंगे तो इसको क्या लिखेंगे, फोर ए माइनस ए लिखेंगे। ठीक है, four a into zero zero हो जाएगा और ये आपके पास हो जाएगा a by two divided by चार ए में से एक ए जाएगा तो ये हो जाएगा ए बाई सिक्स, लेकिन किधर, प्लस में कि माइनस में? तो आंसर हो गया भैया, आंसर हो गया अपने पास कितना, आंसर हो गया अपने पास भैया माइनस ए बाई सिक्स। तो यहां से कितना होगा, यहां से जो है वो ए बाई सिक्स है, माइनस का मतलब है कि इस ओरिजिन से हमने पीछे माना, ये हमने एक्स एक्सिस मान रखी थी, तो ये माइनस ए बाई सिक्स निकल कर आया, तो ये कितना होगा, तो अपने पास जो आंसर निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा a minus a by six, that is five a by six. खत्म बात। अपने पास कोई आंसर है क्या? यस सर, डी ऑप्शन है, फाइव ए बाई सिक्स मार दिया, सॉल्व कर लिया, आंसर निकाल लिया और आगे बढ़ गए। इस तरह के क्वेश्चंस जेईई मेंस में फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, तो मैं आपसे उम्मीद करूंगा कि आप इस तरह के क्वेश्चंस की और प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है, और मन लगाकर संजीवनी को ढंग से फॉलो कर लेंगे। मैं आपको वादा करता हूं सर कि इसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस छोड़ रखे हैं आपको सॉल्व करने के लिए। देखिए ये एक दो क्वेश्चंस हैं जो आप सॉल्व करोगे, इनको मैंने एज अ होमवर्क छोड़ रखा है, इनको जरूर लगाना। और मैं आपसे वादा करता हूं कि अगर आप संजीवनी को अच्छे से फॉलो कर लिए, संजीवनी को बहुत प्यार से बहुत ढंग से पढ़ लिए बेटा, तो तुम्हारा सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता, तुम्हारा इलेवेंथ बहुत अच्छे से निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि इलेवेंथ के जिस पोर्शन से ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, जो थोड़े आसान होते हैं, उन सारे कॉन्सेप्ट को, सारे कंटेंट को हम संजीवनी में बहुत क्रिस्टल क्लियर तरीके से कवर कर रहे हैं। ठीक है, तो मन लगाकर बने रहिए, पढ़ते रहिए हमारे साथ। ये सारे क्वेश्चंस आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे, इनको सॉल्व करिए और इनका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले पोर्शन में, that is centre of mass का advanced part, that is conservation of linear momentum. ठीक है, चलिए, बहुत अच्छा, मजा आ रहा है आप लोगों के साथ काम करके, आप लोगों का स्नेह, आप लोगों का प्यार बना रहे, हम आपके लिए निरंतर मेहनत करते रहेंगे। ठीक है, चलिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले लेक्चर में।